तो दोस्तों मैं हूं गया के टिकारी में और एक शॉप पे पहुंचा हूं जो AjMera FASHION का फ्रेंचाइजी लिए हुए हैं अजमेरा ट्रेंड से। आज से लगभग मैं तीन से चार महीना पहले अपने एरिया से गुजर रहा था, जो कि मेरे फार्म से यानी मेरे घर से लगभग 40 से 50 किलोमीटर के करीब होगा। तो हमने फर्स्ट टाइम देखा था AjMera FASHION का बोर्ड। मेरी एक चाहत थी कि मैं यहाँ पहुंचूं और यहाँ का वीडियो करूं कि क्या सिस्टम से AjMera FASHION आ, दूसरे राज्यों में फ्रेंचाइजी देती है। आज के इस वीडियो में पूरा जानकारी AjMera FASHION के फ्रेंचाइजी के बारे में लेंगे। उससे पहले कहूंगा कि हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको इस तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। सर स्वागत है हमारे चैनल में, कैसे हैं आप?
सर आपका भी स्वागत है सर।
Thank you. बहुत अच्छा लगा। हम लोग आज लगभग चार साल से जुड़े हुए हैं AjMera FASHION से।
जी।
हमने काफ़ी सारी वीडियो की और मुझे फर्स्ट टाइम जब मैं इधर से गुजर रहा था तो अजमेरा का बोर्ड देखा था, तो मुझे लगा कि पंचानपुर में है।
जी।
फिर आज जब बात हुई तो मुझे आपने बताया कि टेकारी में है और कोई खास ज़्यादा दूर नहीं है, मुझे लगता है गया से लगभग तेईस पच्चीस किलोमीटर के करीब में होगा और पंचानपुर से पाँच किलोमीटर दूर।
जी। जी, पच्चीस किलोमीटर है सर। जी।
और इधर भी एक मार्केट है कुर्था, जो उससे लगभग पंद्रह बीस किलोमीटर दूर, राइट?
जी। जी हाँ जी हाँ।
आ, ये कैसे आ, आपने AjMera FASHION कैसे Surat कैसे पहुंच गए?
सर पहले तो बात है यह है कि हम पहले इसके बारे में नहीं जानते थे सर, तो हमने यूट्यूब पे चैनल आता है उस पर हमें AjMera FASHION के बारे में जाने, पूरा इंक्वायरी किए।
हम्म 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 हम्म
उसके बाद हम एक नंबर आता है स्क्रीन पे, उस पर हम बात किए तो पता चला कि AjMera FASHION बहुत अच्छा कंपनी है, इसलिए फिर AjMera FASHION से हम लोग सर जुड़े थे।
हम्म। आ, जुड़ने के बाद कैसे उन्होंने फ्रेंचाइजी के बारे में क्या क्या बताया, उन्होंने आपका क्या सिस्टम है उसके बारे में हमारे दूसरे व्यूअर्स को भी बताएं।
पहले तो फ्रेंचाइजी के बारे में सर हम लोग को जगह के देखे किस टाइप का जगह है आपके पास।
वो वहाँ से आते हैं?
जी जी।
अच्छा। हम्म
उसके बाद दो दिन का उनका विजिट यहाँ रहा, दो दिन विजिट किए, फिर मार्केट विजिट किए कि क्या टिकारी में चलता है, कैसा चलता है।
हम्म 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 हम्म।
फिर वो हम लोग को बुलाए, फिर तब तब फाइनल हुआ था सर। इसके बाद फिर हम लोग को ये फाइनल हुआ।
क्या हाँ बन जाएगा, हो जाएगा, यानी आपके साथ एग्रीमेंट हो सकता है।
जी। जी हाँ।
एग्रीमेंट का क्या शर्त है, जैसे क्या पैसा देना होगा, क्या उनका बना हुआ है, कित, कितना का माल लेना होता है, क्या है इसके बारे में बताएं।
इसमें तीन तरह का है सर।
हम्म हम्म हम्म
पहला तो बारह लाख रुपए का है सर, दूसरा पच्चीस लाख और तीसरा पचपन लाख रुपए का है सर।
ओके।
हम लोग सेकंड वाला पच्चीस लाख रुपए वाला लिया था सर।
हम्म
इसमें ये था कि हम लोग को दस लाख रुपए का माल आएगा, साढ़े बारह लाख रुपए का इंटीरियर और दो पंचानवे उनका फ्रेंचाइजी फीस था सर।
हम्म ओके।
जी, फ्रेंचाइजी फीस कुछ बढ़ा दिया भी गया है सर।
अभी दूसरा है, आ, पहले दो लाख पंचानवे हजार फ्रेंचाइजी फीस लेते हैं, जिसका आप उनके नाम पे अपने दुकान में सामान रखेंगे, यही ना, आज में उनके नाम पे होगा।
जी हाँ। जी। जी हाँ जी हाँ। जी।
अब आ, जो दस लाख का माल आया था वो सभी निकल गए, कितने दिन पहले हुआ ये सब कैसे?
जी। ये तो सत्रह जुलाई को उद्घाटन मेरा हुआ था सर, वो तो एक ही मंथ में सारा निकल गया था सर।
हम्म हम्म
ओपनिंग के टाइम में भी हमारा बहुत माल निकला था सर।
ओके। आ, कुछ ऐसा आपको एहसास होता है कि अजमेरा नाम देने से कुछ ज़्यादा बिकता है या लोगों का एक माइंड है कि नहीं अजमेरा Surat को भी लोग जानते हैं?
जी, ये Surat का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरर है सर, तो इनका नाम पे ही कुछ बिकता है, ऐसा बात नहीं है।
हम्म हम्म ऐसा है?
जी।
ओके। अब आप मुझे ये बताइए कि जैसे आप एक ज़्यादा बड़ा शहर नहीं है, एक देहात क्षेत्र में है, कैसा एक्सपीरियंस रह रहा है छः महीने के लगभग में?
जी। एक्सपीरियंस तो बहुत अच्छा है सर, अभी फ़िलहाल में तो बहुत अच्छा हमारा प्लान चल रहा है सर।
ओके। क्या बिक जाता है कुछ ऐसा एक अंदाज़ा मंथली
अभी तो उस टाइप का हम लोग का नहीं है, अभी मार्केट हमारा कुछ डाउन चल रहा है सर।
अभी का नहीं, जब आपने जब स्टार्ट की थी तो कुछ सबसे हाईएस्ट काउंटर से कितने का सेलिंग हो जाता है?
हम्म। जी। हाईएस्ट पैंतीस चालीस तक हो जाता है सर।
हाईएस्ट पैंतीस से चालीस हज़ार पर डे का सेल होता है, तो काफ़ी अच्छा है।
जी।
अब मुझे ये बताइए कि हमारे एक एरिया के मुताबिक कैसे आपको पता चलता है कि ये रखेंगे या कौन सा कपड़ा वो देंगे, कैसे मार्केटिंग कैसे करते हैं उसके बारे में बताएं।
पहले वहाँ उनकी टीम आती थी सर, उसके बाद फिर कुछ हम लोग भी बताते हैं कि कैसा यहाँ पे चल रहा है।
हम्म हम्म हम्म
अभी हमारे जितना भी अभी हम शादी ब्याह में गए हैं उनको हम देखे हैं, बहुत गौर से समझे हैं कि किस टाइप का हमारे यहाँ चलता है, उसी टाइप का हम लोग ऑर्डर करते हैं सर।
हम्म हम्म ओके, कुछ निगेटिव पॉइंट, कुछ अजमेरा के साथ निगेटिव पॉइंट?
कुछ न्यू लुक सर जी। नेगेटिव पॉइंट ऐसा कुछ भी नहीं है सर।
पूरा अच्छा लग रहा है, बढ़िया।
जी हाँ।
पॉजिटिव पॉइंट में क्या क्या आपको सपोर्ट क्या क्या मिलता है
सपोर्ट में उनका ये इंस्टाग्राम पे प्रचार उचार बाकी सब आते रहता है, फेसबुक पे आते रहता है, सोशल मीडिया के।
आपके एरिया में?
जी।
आपके एरिया का प्रचार होते रहता है, आपके दुकान का प्रचार होते रहता है उनके तरफ से?
जी हाँ जी हाँ सोशल मीडिया पे। जी हाँ सोशल मीडिया जी हाँ।
ओके,
अजमेरा ट्रेंड्स टिकारी बिहार करके इंस्टाग्राम पे आईडी है सर।
अच्छा, उनके तरफ से बनाया हुआ गया है और वो प्रचार होते रहता है, उसके का उसके वजह से भी लोगों को पता चलता है कि हाँ भाई यहाँ पे एक मॉल है।
जी हाँ। जी हाँ। हाँ किस टाइप का जी हाँ।
आ, मॉल खोले आपने, बहुत अच्छा जगह भी है, अच्छा खासा स्पेस भी है।
जी।
लोगों का क्या है, है लोग कैसे क्या रिकमेंड करते हैं आपको, क्या बोलते हैं? आप तो एक अगल बगल के लोग भी आते होंगे, कुछ बताते होंगे दोस्त यार, क्या है उनका रिव्यू कैसा है आपके दुकान का?
बहुत अच्छा बहुत अच्छा है सर। मार्केट में कभी भी किसी से भी पूछिएगा अजमेरा ट्रेंड्स के बारे में तो आपको जरूर कोई ना कोई बताएगा सर।
अजमेरा ट्रेंड्स के बारे में कोई ना कोई बताएगा।
जी हाँ।
आपको भी अच्छा रिव्यू मिलता है कि नहीं, आपने अच्छा किया?
जी हाँ बहुत अच्छा मिलता है सर।
दस जो आपने बताया कि पच्चीस लाख फर्स्ट हमने दिया, पच्चीस लाख में दस लाख का तो कपड़ा दे दिया आपको उन्होंने, आ, वो अपनी तरफ से भेजे कि कौन सा बिकेगा, ठीक है, ओके।
जी। जी हाँ। जी हाँ हाँ हाँ। जी।
उसके बाद तीन लाख रुपए अलग लगे, लगभग बारह लाख रुपए खर्च किस किस चीजों चीजों में हुआ?
बारह लाख इंटीरियर में हुआ था सर, और दो दो पंचार में हमारा फ्रेंचाइजी फीस लगा था सर।
हम्म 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 हम्म
बाकी प्रचार उचार के लिए पैसा अलग से देना पड़ा था, उन लोग प्रचार करवाए थे ओपनिंग के टाइम में सर।
हम्म हम्म।
जी।
तो आप आप खुद लगाए थे?
जी नहीं, उन लोग का प्रचार सब ओपनिंग के टाइम में उन्हीं लोग का था, ओपनिंग के बाद से मेरा था सर।
सब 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 खर्च नहीं, बारह लाख रुपए में जो आपके दुकान बनाने में खर्च भी काफी अच्छा आया है, तो ये खर्चा कौन देता है?
जी। ये सब कम हम हमारा पैसा हमारा लगता है, टीम कंपनी का रहता है सर।
हम्म हम्म। अच्छा, बारह लाख रुपया मतलब आपके ही दुकान में इन्वेस्ट हुआ है।
जी। जी हाँ।
आ, आप जैसे अभी लगभग छह महीने हुआ है, आप काफी काफी खुश हैं।
जी।
ये आपके एग्रीमेंट में कुछ ये ऐसा भी होता है कि भाई हम फ्रेंचाइजी नहीं करना चाहते हैं?
जी।
बहुत देखिए, कोई से भी काम पॉजिटिव के साथ साथ निगेटिव भी सोच कर ही कर रहे होंगे आपने।
जी हाँ।
आपने जब एग्रीमेंट कराया था तो उसमें क्या लिखा है, कैसे क्या है? आ, हो सकता है कि आप आ, आपका मन नहीं है कि भाई आप नहीं करना चाहते हैं।
एग्रीमेंट एग्रीमेंट तो बहुत बड़ा है सर, उतना तो पता नहीं है, लेकिन एग्रीमेंट जो भी है वो उनको तरफ से अगर कुछ भी ऐसा नेगेटिव अगर रहता है तो कंपनी से बात कर सकते हैं सर।
हम्म हम्म। कंपनी से बात कर सकते, आपको किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं है।
जी। हम लोग को कोई दिक्कत नहीं है सर।
आपके दुकान में मैं चाहूँगा कि कुछ आपके आ, आपके एरिया में सबसे ज़्यादा बिकने वाली चीज़ या फिर किस तरह के वैरायटी रखते हैं उसके बारे में एक आध पीस दिखाना चाहूँ।
अभी तो सबसे ज़्यादा सर साड़ी में चल रहा है सर, जैसे ये साड़ी हो गया सर, अभी फ़िलहाल में पार्टी वेयर में सबसे लेटेस्ट में अभी न्यू मॉडल में दम चल रहा है सर, बहुत इसका डिमांड था सर अभी, ये हमारे पास बहुत सारा निकला है सर।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। ओके। ओके।
जी।
ये कितना मीटर का है?
ये पाँच रहता है सर।
पूरा पाँच मीटर रहता है।
जी हाँ, ब्लाउज अलग से रहता है जी।
इसके साथ ब्लाउज ब्लाउज पीस। और कितने का है ये?
ये सर चौदह सौ बारह रुपये का है सर।
चौदह सौ बारह रुपये। ये कौन सा कपड़ा आएगा?
ये सर चनेरी में है सर।
चंदेरी में है।
जी हाँ।
ओके। और काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है। इसका वो होगा शायद लुक रहता है ना कैटलॉग भी कैटलॉग भी रहता है।
जी। कैटलॉग सर रखा हुआ है जी। हाँ जी हाँ।
ओके यानी बेचने में किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं आता है।
नहीं सर, उसके बाद अभी अभी छठ पर्व था, उसमें सर अभी शादी ब्याह का पर्व था, उसमें बहुत अच्छा ये आया था सर, चुनरी साड़ी सर।
ओके ये सब भी ज़्यादा बिक रहा है।
जी हाँ।
मतलब ऐसा कुछ नहीं है जो कोई माल फंस रहा हो या प्रॉब्लम आ रहा हो कि नहीं भैया मुझे ये
जी नहीं नहीं, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है सर, माल हमारा बहुत अच्छा से निकल रहा है, थोड़ा टाइम लगता है सर, थोड़ा दिखाने में टाइम लगता है।
ऐसा कोई दिक्कत हम्म हम्म हम्म।
अभी हम लोग भी अभी
देखिए आपने कोई भी हम हम अगर कहीं भी नया बिज़नेस करते हैं तो थोड़ा तो समय हमको देना ही चाहिए चाहे वो किसी तरह का भी बिज़नेस करें।
जी हाँ।
राइट इसमें ये प्लस पॉइंट है कि आपको एडवर्टाइजमेंट आपको खुद नहीं करना पड़ रहा है वो कंपनी करवा रही है।
जी। जी हाँ।
आ, सर जैसा कि हम लोग फ्रेंचाइजी की बात कर रहे हैं तो आपका ये बिहार में हमने बहुत जगह पे सुना है कहाँ कहाँ पे है आपको कहाँ कहाँ जानकारी है?
जी। अभी पूर्णिया में है सर, बेतिया में है और एक नवादा में भी खुलने वाला है सर, एक टिकारी में मेरा है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा यानी कि बिहार में चौथा चार पाँच हो गए काफ़ी अच्छा है।
जी। जी हाँ।
कहूँगा कि लास्ट में मुझे एक सब में कुछ ये बताएँ कि क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं अगर कोई AjMera Fashion से जुड़ता है।
सर AjMera Fashion से जुड़ने पर तो सर बहुत सारा फ़ायदा है सर।
हम्म हम्म।
पहली बात तो इंटीरियर का सारा काम वो करवाती है सर।
ओके यानी जो भी ये यहाँ पे बना हुआ दिख रहा है।
जी जी जी, लाइट का काम हो गया सर, ये चेयर हो गया, ये डेस्क हो गया, सारा काम करवाती है इंटीरियर का सर।
ओके ओके।
इंटीरियर बहुत सारा ऐसा अभी टिकारी में सर एक भी दुकान नहीं है सर, एक तरह।
टिकारी के मुझे लगता है कि इस एरिया में इस तरह का एक छोटा सा मॉल टाइप के बना देना और काफ़ी अच्छा जैसे ट्रायल रूम का व्यवस्था कांच का व्यवस्था डमिंग का व्यवस्था और जो भी आपके अनु एरिया में जो क्या डिमांड है उस लोग ये सब चीज़ सोचते हुए वो भेजते होंगे माल में।
जी जी। जी। जी, सारा चीज़ अवेलेबल है सर यहाँ पे। यहाँ पे ट्रायल रूम भी है सर, डमी में भी लोग देख सकते हैं, आईना भी है सर, मिरर में भी लोग देख सकते हैं।
अच्छा एक सवाल और है।
जी।
आ, अगर कोई कपड़ा एग्जाम्पल आपका दस लाख का जो उस टाइम का माल आया था उसके बाद भी आपने काफ़ी माल लिए होंगे तो कोई ऐसा होता होगा आपको ऐसा माइंड में हो रहा है कि भैया ये नहीं बिक रहा है ये नहीं बिक रहा है छः महीने में हो गया या एक साल में नहीं बिका तो हम इसको वापस करना चाहते हैं तो उसको कुछ डिस्काउंट करके वापस लेंगे?
जी। जी हाँ। जी। जी हाँ। जिस नहीं, जिस रेट में आया है ना सर, उसी रेट में जाएगा वो।
तो ये भी एक प्लस पॉइंट है यानी आपके पास कभी यहाँ पे माल फंसने का डर नहीं है।
जी हाँ। जी हाँ, सही बात।
ओके बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर thank you.
चलिए सर, thank you sir.
तो दोस्तों आज के इस वीडियो में फ्रेंचाइजी के बारे में हमने बात की है कि कैसे आ, कोई भी राज्य में फ्रेंचाइजी लेना चाहता है AjMera Fashion से जुड़ना चाहता है और जुड़ के काम करना चाहता है तो कितना आसान है और कैसे वो बेनिफिट ले सकते हैं। तो कैसा लगा हमारा वीडियो कमेंट करके जरूर बताएँ। वीडियो बढ़िया लगा हो तो लाइक शेयर जरूर कर दें। Thanks for watching.